खरगोन जिले में महालक्ष्मि पूजन की दूसरे दिन भगवान गोवर्धन और पशुधन की पूजा की गई जिसमें लोगों में खासा उत्साह दिखाई दिया आपको बता दी कि प्राचिन काल से परंपरा का निर्वन निमाड अंचल में किया जा रहा है जिसमें महीलाएं लेक्ष्मि पूजन की दूसरे दिन गाई की गोवर से भगवान गोवर्धन बना कर पूजन अर्चन करती है वहीं किसान अपने मविश्यों को तैयार करके उनके पेरों में फटा के फोर कर त्योहरों का लुफ उठाते हैं इसी के चलते शेहर के पहार सिंग पुरा और तोड़ी मौले में परंपरा का निर्वाहन किया गया इस दोरान उमंग और उत्सा की होड में लोगों ने एक दूसरे के उपर फटा के फोर्णा चुरू किये और एक वेक्ति की आख में चोट आई जिसका उपचार जिला चिकित सालाई में चल रहा है मामले की भनक लगते ही पुलिस मौके पर पहुची और इस्थिति का जाय जा लिया परहाल परंपरा का निर्वन में गायल वेक्ति की बात पर एक बात इसपश्ट होई कि त्योहार उकालुप जरूर उठाए लेकिन सतरकता और सयम बरत्ते हुए भारती निस के लिए खरगों से रजाक खान की रिपॉर्ड पुजा बोलते इसको बॉर्दन पुजा किस तरह की जाती है इस तरह की पुजा की पुजा की अपने इसके आप लोगे से करते हैं कंपू चावल भें चोपा चावल कराते हैं मतलब जहुआ इस दो बेटा है और एक जहुआ उदर बूटने हैं कि क्या नाम है आपका कई फर बाइच थी कई खाले भेंट्रां बॉपाल बर्म आक पर लेगुँ और हम लेगर है अब हैं त्व गधे आपटेल मेंग लेगा गया है में जागा तो नहीं है नहीं है कमल वर्मा है मेरा नास हमारे हम आमोज की राती पूजा होती है और सुबेड हो चुछे और जिसके लिए परमा मनाई जाती है किस लिए कर्चे है यहां पर ये जानवर अपू जोड़ा है परमपराचर याई लश्मी पूजा खास लश्मी पूजा वही किला कि है कि सालों के लिए खास लश्मी पूजा बेल्धोरों की पूजा सबसे बड़ी पूजा होती है कै ना में आपका तीने जंडी है कर्चे है